नमस्कार, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे मुलेठी खाने के पांच अद्भुत स्वास्थ्य लाभ। इनके प्रयोग से कई सारी बीमारियों में आपको फायदा मिलेगा। मुलेठी का चूर्ण बनाकर छोटे-छोटे टुकड़े करके चूसने से खांसी, कंठ जैसी तमाम समस्याओं से राहत मिल सकती है। मुलेठी का इस्तेमाल सर्दियों से सदियों से नेत्र रोग, मुख रोग, कंठ रोग, उदर रोग, सांस विकार, हृदय रोग और घाव के उपचार के लिए किया जाता है। आज हम ऐसे ही कुछ अनोखे पांच उपाय आपको बता रहे हैं मुलेठी के। इनमें सबसे पहला है अर्थराइटिस। मुलेठी अर्थराइटिस की समस्या में राहत पहुंचाने का काम करती है। मुलेठी में एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबायोटिक के गुण पाए जाते हैं जो अर्थराइटिस, दर्द, सूजन को कम करने में मददगार साबित हो सकते हैं। अर्थराइटिस के मरीजों को मुलेठी की चाय का सेवन नियमित तौर पर करना चाहिए। इसके अलावा आंखों के मरीज, मुलेठी को आंखों की जलन और लालपन को कम करने के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। मुलेठी के चूर्ण को सौंफ के साथ खाने के बाद इस्तेमाल करें, इससे आपकी आंखों में जलन और आंखों की लाली लालपन में आराम मिल जाएगा। इसके अलावा खांसी की समस्या, सर्दियों के मौसम में ये एक आम समस्या है, अक्सर लोगों को इससे दो चार होना पड़ता है। ऐसे में मुलेठी के छोटे-छोटे टुकड़े करके और उनको आप चूसते रहें, इससे आपकी खांसी की समस्या में पहले ही दिन आपको आराम मिलेगा। मुलेठी को गले में कफ होने पर भी काफी फायदेमंद माना जाता है। कफ की शिकायत होने पर मुलेठी के चूर्ण को शहद के साथ रात को सोते समय और सुबह एक बार खाली पेट चाटें, इससे आपकी कफ की समस्या से आपको निजात मिलेगा। कुछ लोगों की पाचन शक्ति कमजोर हो जाती है सर्दियों के मौसम में, ऐसे में आप मुलेठी का प्रयोग कर सकते हैं। ये पाचन शक्ति बढ़ाने के साथ ही आपके वजन को कम करने में भी मददगार साबित होता है। इसके अलावा पेट के अल्सर की समस्या को भी कम करने के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद माना जाता है। इसके अलावा मुंह की दुर्गंध, जिन लोगों को मुंह के दुर्गंध, मुंह में से दुर्गंध आने की समस्या होती है, उनके लिए भी मुलेठी काफी फायदेमंद है। मुलेठी के टुकड़े को सौंफ के साथ या अकेली मुलेठी का भी आप मुंह में रखकर इसको थोड़ी देर चूसते हैं तो इससे आपकी मुंह की दुर्गंध से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो ये थे कुछ घरेलू उपाय मुलेठी के, इनका लाभ उठाएं, काफी फायदेमंद है मुलेठी। साथ ही अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि और भी लोग इससे फायदा उठा सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।